New transformation आ रहा है जो कि हमें एपिसोड एक सौ आठ में देखने को मिलेगा। लेकिन मैं बात कर रहा हूँ vegeta के न्यू ट्रांसफॉर्मेशन की। ये तो सभी जानते हैं कि एक ना एक दिन vegeta उस पावर को हासिल कर लेगा, बट मेरा पॉइंट है कि vegeta का new form tournament of power में कैसे और क्यों आ सकता है। और मैं ये भी बताऊंगा कि लोगों की vegeta के ट्रांसफॉर्मेशन के ऊपर निगेटिव थिंकिंग क्यों है। I hope आपको वीडियो पसंद आएगी, समझ आएगी। अगर ऐसा होता है तो लाइक कर दें, अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज सब्सक्राइब भी कर दें। तो मैं शुरू करता हूं। तो पहले मैं बात करता हूं vegeta के ट्रांसफॉर्मेशन के ऊपर लोगों की निगेटिव थिंकिंग क्यों है। तो vegeta की एंट्री होती है ड्रैगन बॉल जी में, जिसमें वो गोकू को कभी हरा नहीं पाया और ना गोकू से आगे जा पाया, और उसको हमेशा पावर गोकू के अचीव करने के बाद मिलती है, चाहे वो सुपर सैयन वन हो या सुपर सैयन टू। और अकीरा टोरियामा ने ऑफिशियली कहा था कि vegeta एक ऐसा कैरेक्टर है जो हमेशा गोकू से पीछे रहेगा, यानी कि गोकू पहले पावर अचीव करेगा उसके बाद vegeta करेगा। तो मैं इस नेगेटिव थिंकिंग को पॉजिटिव थिंकिंग में कन्वर्ट करने की कोशिश करता हूं। तो ड्रैगन बॉल सुपर में vegeta को गोकू के लेवल का दिखाया गया है और टोरियामा की वो बात ड्रैगन बॉल सुपर में भी लागू होती है, लेकिन ड्रैगन बॉल जी और ड्रैगन बॉल सुपर में उसकी बात अलग अलग तरीके से लागू होती है। जैसे कि ड्रैगन बॉल जी में टोरियामा का कहना था कि गोकू के पावर अचीव करने के बाद vegeta को मिलेगी, बट ड्रैगन बॉल सुपर में ऐसा नहीं है। ड्रैगन बॉल सुपर में पावर अचीव दोनों एक साथ करते हैं, लेकिन ट्रांसफॉर्मेशन सबसे पहले हमें गोकू के ऊपर देखने को मिल जाता है। जैसे कि vegeta और गोकू ने एक साथ सुपर सैयन ब्लू को अचीव किया, लेकिन हमें सुपर सैयन ब्लू का ट्रांसफॉर्मेशन सबसे पहले गोकू के ऊपर देखने को मिला और उसके बाद vegeta के ऊपर, यानी vegeta को कोई एक्सटर्नल ट्रेनिंग नहीं करनी पड़ी, उसके कुछ दो या एक एपिसोड के बाद उसको ट्रांसफॉर्म दिखाया गया है। तो ये भी एक रीजन हो सकता है। और दूसरा रीजन ये भी है कि गोकू और vegeta ने एक साथ ट्रेनिंग की थी और ड्रैगन बॉल जी में गोकू और vegeta हमेशा से ही अलग-अलग ट्रेनिंग करते थे, जिसके कारण गोकू और vegeta की पावर में डिफरेंस देखने को मिलता है। लेकिन ड्रैगन बॉल सुपर में स्टार्टिंग से ही गोकू और vegeta ने साथ में ही ट्रेनिंग की थी, जिसके कारण साथ में ही इन्होंने सुपर सैयन ब्लू को भी अचीव किया था। तो पूरे चांसेस हैं कि vegeta भी न्यू ट्रांसफॉर्मेशन में ट्रांसफॉर्म हो जाए। अगर गोकू एपिसोड एक सौ आठ में ट्रांसफॉर्म होता है तो मे बी vegeta एक सौ नौ या एक सौ दस में ही ट्रांसफॉर्म हो सकता है, क्योंकि टूर्नामेंट ऑफ पावर लगभग एक सौ बीस एपिसोड के आसपास खत्म हो जाएगा। यूनिवर्स सेवन में गोकू के बाद दूसरा स्ट्रॉन्ग वॉरियर है वो vegeta है, और हो सकता है कि वो लास्ट तक गोकू के साथ टिक पाए और जो आने वाले दस एपिसोड हैं उनमें हमें vegeta का नया ट्रांसफॉर्मेशन मिल जाए। तो दोस्तों ये पॉसिबिलिटी है, ये सच भी हो सकती है और नहीं भी। आपको क्या लगता है प्लीज़ मुझे कमेंट में शेयर ज़रूर करें। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो लाइक कर दें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो ऐसी वीडियो देखना चाहते हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर दें।